Assalamualaikum everyone, welcome to my YouTube channel Syeda Sara. तो कैसे आप सब? आप सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ हरीस की वीडियो शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो सबसे पहले हम लेंगे एक पे आधा किलो मटन, उसमें डालेंगे पाव किलो दही। फिर उसके बाद हम उसमें डालेंगे फोर टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर उसके बाद हम डालेंगे उसमें टू टीस्पून लाल मिर्ची का पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून काली मिर्ची पाउडर, थोड़ा नमक स्वाद अनुसार, एक नींबू का रस। ये सारी चीज़ें डालने के बाद हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा मसाला, जैसे कि कोतमीर पुदीना, और इसको अच्छे से मिला लेंगे। और ये मिलाए बाद से हम लोग क्या करेंगे, अच्छे से मिला मिला लिए हम लोग। तो उसके बाद हम उसको क्या करेंगे, ओवरनाइट के लिए रख देंगे लिड लगा के, ताकि वो अच्छे से मैरिनेट हो सके। गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो like, comment, share and subscribe करना मत भूलना, और ऐसे ही न्यू वीडियोस आते रहेंगे इंशाल्लाह। फिर हम यहाँ ले रहे हैं एक बाउल, यहाँ पर हम डाल रहे हैं टू कप वीट रवा। वीट रवा डालने के बाद हम उसमें डालेंगे चार ग्लास पानी और उसको चार से पाँच घंटे के लिए सोक करके रख देंगे। फिर उसके बाद हम यहाँ पे ले रहे हैं दूसरा बाउल, उसमें डाल रहे हैं वन टेबलस्पून मसूर की दाल, वन टेबलस्पून चने की दाल, वन टेबलस्पून तुअर की दाल, टू टेबलस्पून माश की दाल और वन टेबलस्पून बासमती चावल। और यहाँ पर हम ले रहे हैं पंद्रह काजू, पंद्रह पिस्ता और पंद्रह बादाम। ये सारी चीज़ें डालकर हम इसमें पानी डालकर ओवरनाइट के ओवरनाइट नहीं, चार से पाँच घंटे के लिए सोक करने रख देंगे। फिर जब दाल अच्छे से सोक, मतलब उसमें पानी में हम चार से पाँच घंटे के बाद निकाल लेंगे। फिर एक कुकर लेंगे, उसमें हम ये सारी दालें डाल देंगे। उसमें हम डालेंगे टू ग्लास पानी। फिर ये सारी चीज़ें डालकर हम क्या करेंगे, स्टोव कुकर की लिड लगा देंगे। फिर यहाँ पर हम ले रहे हैं एक भगोना, उसमें जो हमने भिगो के वीट रवा रखा था ना, हम उसको उसमें डाल देंगे और यहाँ पर हम पकने के लिए रख देंगे। और ये देख सकते हो आप कि हमने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और उसको थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। और यहाँ देखिए दालें अच्छे से गल चुकी है। आपको मैं कुकर खोल के बताती हूँ कि जैसे देखिए आप लोग कि दाल अच्छे से गल चुकी है। हम क्या करेंगे, ये दाल को और वीट रवे को अच्छे से गलने के बाद हम इसको पीस लेंगे। उसके बाद ही पीस करे बाद से हम यहाँ पर ले रहे हैं कुकर, उसमें हाफ कप तेल डालेंगे और साथ ही साथ हाफ कप घी भी डालेंगे।
हाँ, हाफ कप घी डालेंगे। तेल और घी गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला जैसे कि शाहजीरा, इलायची, लौंग, दालचीनी, ये सारी चीज़ें डाल के अच्छे से सौटे कर लेंगे। फिर हम ये सारी चीज़ें करने के बाद एक बड़ी प्याज ले रहे हैं, उसका अच्छे से काट लेंगे। फिर आ, ये थोड़ा तेल गर्म होने के बाद हम क्या करेंगे, उसको में प्याज डाल देंगे। प्याज डालकर अच्छी तरीके से पिंक होने तक हम उसको हिला मतलब भूनते रहेंगे। अच्छे से पिंक होने तक हम उसको ऐसे ही करते रहेंगे। फिर उसके बाद हम जो ने ओवरनाइट जो हमने चिकन रखा था, मटन रखा था सॉरी, वो हम इसमें डाल देंगे। और फिर आ, मटन जो हमने डाल दिया था, उसके बाद उसको अच्छे से सेटल होने के बाद हम क्या करेंगे, आ, कुकर के ढक्कन को लगा देंगे। देखिए आप लोग कि अभी कुकर के ढक्कन लग चुका है। अभी ये कुकर के ढक्कन को हम आधे घंटे के लिए रख हाँ, कुकर के ढक्कन को हम आधे घंटे के बाद खोलेंगे। कुकर को जब तक हम वो जो गोश्त रहेगा ना उसको अच्छे से पकने के लिए रख देंगे। और ये देखिए आप लोग, गोश्त अच्छे से गल चुका है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। और फिर ये सारे जो गोश्त होगा ना, हम उसको क्या करेंगे, अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे। फिर उसके बाद हम उसको मतलब गोश्त को एक अलग बर्तन में निकाल कर मैश कर लेंगे। फिर ये जो हम लोग जो गोश्त का बनाया ना अखनी, उसमें जो तेल ऊपर ऊपर आ जाता है वो निकाल कर रख लेंगे हम लोग, ताकि हम जब उसको सर्व करेंगे ना तो ये तेल जो है ना हम लोग डालकर उसको अच्छे से गार्निश करके सर्व कर देंगे। फिर यहाँ पर हम ले रहे हैं कढ़ाई, उसमें तेल डालेंगे। फिर तेल अच्छे से गर्म होने के बाद काजू डालेंगे। काजू को फ्राई कर लेकर रख देंगे। पचास ग्राम काजू लिए हमने। फिर यहाँ पर हम ले रहे हैं चार बड़ी कटी हुई प्याज, उसको डाल लेंगे। अच्छे से ब्राउन होने तक हम उसको अच्छी तरीके से तल लेंगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हो प्याज अच्छे से तली जा चुकी है। फिर यहाँ पर हम ले रहे हैं एक भगोना, उसमें हम डालेंगे ये गोश्त। फिर गोश्त डालेंगे, फिर उसमें वो पीसे हुए मसाले विटरा वो डालेंगे। फिर हरा मसाला थोड़ा सा थोड़ा सा वो प्याज डालेंगे। फिर उसमें हम डालेंगे वन टीस्पून गरम मसाला, टू टीस्पून असली घी, उसको अच्छे तरीके से घोटेंगे।
ये सारी चीज़ों नमक थोड़ा सा कम लग रहा था तो हमने थोड़ा सा और नमक डाला और इसको अच्छी तरीके से घोटते रहेंगे। हरीस अच्छे से चिकट होने तक हम उसको घोटते रहेंगे। माशाल्लाह बहुत अच्छी बनी थी गाइस ये जो हरीस है ना, बहुत अच्छी बनी थी। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिए। हाँ मालूम है कि प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है, लेकिन बहुत अच्छा मतलब Ghar ki haleem बहुत अच्छी रहती है, मतलब मेरे को अच्छी दिखती है। और ये देखिए हलीम हरीस पक चुकी है और हम इसको प्याज, काजू, हरा मसाला और नींबू के साथ गार्निश करके सर्व कर देंगे। That's it. अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो like, comment, share and subscribe करना मत भूलना। Thank you for watching this video. इंशाल्लाह मैं और थोड़ा सा वीडियो डालूँगी, आप लोग ऐसे ही मेरे को subcribe करते रहना। अल्लाह हाफिज़।